अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ये हमारा सेकंड लेक्चर है of unit three that is genetics. इसमें हम डिस्कस कर रहे थे meiosis and sexual life cycle और कॉन्सेप्ट वन हमने क्लियर कर लिया था जो कि था offspring acquired genes from parents by inheriting chromosomes. अब हम कॉन्सेप्ट टू डिस्कस करने लगे हैं जो कि है fertilization and meiosis alternate in sexual life cycle. Fertilization और meiosis जो है वो फंडामेंटल स्टेप्स हैं इन सेक्सुअल लाइफ साइकिल और इसमें हम देख लेते हैं कि लाइफ साइकिल क्या होती है। A life cycle is generation to generation sequence of stages in the reproductive history of an organism from conception to production of its offspring. तो ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है जहाँ पे हम कंसेप्शन से लेकर एक ऑफ स्प्रिंग की प्रोडक्शन तक सारे स्टेजेस, सारे स्टेप्स को देखते हैं, कंसिडर करते हैं। तो ये सिंपली क्या कहलाता है, लाइफ साइकिल। और इसके अंदर सारे स्टेजेस इन्वॉल्व होंगे कि fertilization, गैमेट्स की fertilization किस तरह से हुई, जाइगोट कैसे फॉर्म हुआ, जाइगोट फॉर्म होने के बाद एम्ब्रियो स्टेजेस और एम्ब्रियो में जितनी भी स्टेजेस आ गई डेवलपमेंट की वो, एंड फाइनली हमारे पास ऑफ स्प्रिंग किस तरह से प्रोड्यूस हुआ। यहाँ हम ह्यूमन की एग्जांपल लेंगे ताकि हम बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम अच्छे से देख सकें सेक्सुअल लाइफ साइकिल में। We begin by considering the chromosome count in human somatic cells and gametes. Gametes और सोमेटिक सेल्स में हम क्रोमोसोम काउंट देखेंगे। We will then explore how the behavior of chromosomes relate to the human life cycle and other types of sexual life cycle. Chromosome का बिहेवियर हम ह्यूमन लाइफ साइकिल में भी देखेंगे और दूसरे एग्जाम्पल भी ऑर्गेनिजम्स के लेंगे जैसे कि plants, higher plants, lower plants, algae, fungi. तो वहाँ पे भी थोड़ा सा हम इसको सेक्सुअल लाइफ साइकिल को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं set of chromosome in human cells. In human somatic cell there are 46 chromosomes. Total chromosomes are 46 chromosome. और अगर मैं पेयर की बात करूं तो वी हैव 23 पेयर और 23 टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो क्रोमोसोम्स हैं इनका साइज़ और पोजीशन ऑफ सेंट्रोमियर चेंज होती है and the pattern of colour bands produced by certain chromatin binding strain. ये यहाँ पे ये जो चीज़ है ये डिफरेंट है और इसकी बेसिस पर हम क्रोमोसोम को डिस्टिंग्विश करेंगे। जब हम इनकी स्टडी कब करते हैं, जब ये मेटाफेस में होते हैं, क्योंकि मेटाफेस में क्रोमोसोम जो हैं कंडेंस हो जाते हैं, विजिबल हो जाते हैं अंडर माइक्रोस्कोप और हम क्लियरली ईजिली इनको स्टडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इनकी कैरियोटाइप स्टडी करते हैं। कैरियोटाइप क्या होता है, हम क्या करते हैं मेटाफेस में इमेजेस ले लेते हैं क्रोम, क्रोमोसोम्स की डिफरेंट स्टेजेस पर कि ये किस तरह से डेवलप हो रहे हैं। इमेजेस ले लेंगे हम ऑल 23 पेयर्स की, ठीक है। इस तरह से ये कंडेंस फॉर्म में जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया गया है ऐसे हमारे पास ये विजिबल होते हैं और ये शेप में, साइज़ में और नंबर ऑफ बैंड, जैसे ये कलर बैंड आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं पिक्चर में, इनकी बेसिस पर हम इनके पेयर्स बना लेते हैं, ऑर्डर्ड अरेंज, ऑर्डरली इनको अरेंज कर लेते हैं, जो कि क्या कहलाता है, karyotype. The resulting order display is called a karyotype. ठीक है, ये कैरियोटाइप टिपिकली हम इनको अरेंज करके इनकी स्टडी करते हैं। अच्छा, अब एक यहाँ पे टर्म आई है homologous chromosome. The two chromosomes of a pair have the same length, centromere position and staining pattern. अच्छा, अभी मैंने कहा था कि इनकी जो पोजीशन है या साइज़ है ये डिफरेंट होता है, लेकिन अगर हम एक पेयर की बात करें तो एक पेयर जो है हमारे पास, एक पेयर में हमारे पास दो क्रोमोसोम हैं और वो दोनों जो हैं वो सिमिलर होंगे। अब हम दूसरे पेयर की बात करें इसी के साथ, अगर मैं बोलूँ ये वाला पेयर और ये वाला पेयर, अ-, अगर हम इन दोनों पेयर को देखें तो ये सिमिलर नहीं है, लेकिन इसमें अगर मैं एक पेयर की बात करूँ तो इसमें ये क्रोमोसोम और ये वाला क्रोमोसोम आपस में सिमिलर होंगे जब भी हमने इनका पेयर बनाया है। जैसे अगर मैं पेयर ऑफ शू की बात करती हूँ तो दोनों शू जो हैं मेरे पास सेम है जब भी तो उनका पेयर बना है। इसी तरह कोई भी चीज़ पेयर में होती है तो वो सिमिलर होती है। तो यहाँ पे ये पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम है। होमोलोगस किस लिए? क्योंकि ये सेम है इसलिए हम इनको होमोलोगस बोल रहे हैं। तो यहाँ पे जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उनकी लेंथ, सेंट्रोमेयर की पोजीशन और स्टेनिंग पैटर्न जो है वो सिमिलर होता है।
Both chromosomes of each pair carry genes controlling the same inherited characters. इनमें जो जीन्स पाई जाती हैं वो, वो सेम, अ, कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर रही होती हैं। For example, in a gene for eye color is situated at a particular locus on a certain chromosome, then its homologous chromosome will also have a version of the eye color gene at the equivalent locus. जैसे अगर मैं बोलूँ कि आई कलर, अ, जो कंट्रोल कर रहा है जीन वो इस पोजीशन पर है सेंट्रोमेयर की एक पेयर पर, ठीक है, पेयर के एक पा-, एक इंडिविजुअल पर, तो जो दूसरा मेरे पास सिस्टर क्रोमेटिड है यहाँ, उसकी जीन भी इसी पोजीशन पर प्रेजेंट होगी, responsible for controlling eye colour, eye colour, ठीक है। नाउ इसके बाद क्या कह रहे हैं, अब एक्सेप्शन हमारे पास आ जाती है एक्स एंड वाई क्रोमोसोम में। यहाँ क्या होता है, typically human female has a homologous pair of X chromosome. Female में दो एक्स क्रोमोसोम है हमारे पास, होमोलोगस पेयर है, while in male we have one X and one Y chromosome. अब यहाँ पे एक्स और वाई क्रोमोसोम में डिफरेंस है, बाकी सारे क्रोमोसोम्स पेयर में हैं। अब ये एक्स और वाई का जो पेयर है ये सिमिलर नहीं है, यहाँ पे वाई क्रोमोसोम जो है वो टाइनी है, ठीक है। तो सारी इंफॉर्मेशन जो कि एक्स में है वो एज इट इज़ वाई में नहीं होगी। Some genes are missing, only small parts of the X and Y are homologous. Most of the genes carried on the X chromosome do not have counterparts on the tiny Y. ठीक है, some genes may be absent and the Y chromosome has genes lacking on the X. Due to their role in sex determination, the X and Y chromosomes are called sex chromosome. जैसे कि मैंने बोला कि X X chromosome female को रिप्रेजेंट करते हैं and X and Y chromosome male को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये जेंडर स्पेसिफिकेशन में इन्वॉल्व होते हैं, therefore we call them sex chromosome. The other chromosomes are called autosomes. इसके अलावा बाकी जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो होते हैं ऑटोसोम्स। इसके बाद हमारे पास टर्म आ जाती है डिप्लॉयड सेल और हैप्लॉयड सेल की। सोमेटिक सेल्स जो होते हैं they consist of diploid cell.
ठीक है। 46 chromosomes in our somatic cells are actually two sets of 23 chromosome. अब मैटरनल सेट जो, अ, ऑफ स्प्रिंग है वो एक्वायर करते हैं 46 क्रोमोसोम्स। एक सेट जो है वो मैटरनल मदर से आता है एक सेट, और एक सेट जो है वो फादर से आता है, मतलब पैटर्नल सेट होता है। The number of chromosome in a single set is represented by N. Single set को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब अगर हैप्लॉइड होगा तो वहाँ पे हम एन शो करेंगे as an abbreviation. Any cell with two chromosome set is called diploid. और जहाँ हमारे पास दो सेट होंगे क्रोमोसोम्स के, मतलब टोटल 46 क्रोमोसोम होंगे, वहाँ पे जो सेल्स होंगे उनको हम बोलेंगे डिप्लॉयड, और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टू एन से। For human the diploid number is 46, ठीक है, two N is equal to 46। The number of chromosome on our somatic cells. In a cell in which DNA synthesis has occurred, all the chromosomes are duplicated. जब भी डीएनए की सिंथेसिस होती है तो जो सेट ऑफ क्रोमोसोम है वो डुप्लीकेट होते हैं, डबल डबल हो जाते हैं, and therefore each consist of two identical sister chromatid. और यहाँ क्या होता है, पहले ये एक सेट था, जब डीएनए के सिंथेसिस होगी तो ये डबल हो गया, इसी इसने बिल्कुल अपनी जैसी आइडेंटिकल कॉपी प्रोड्यूस कर ली, और ये जो क्रोमेटिड है अब हम इसको क्या बोलेंगे, sister chromatid of one duplicated chromosome, ठीक है। ये दूसरा क्रोमोसोम था जिसको इन्होंने कलर चेंज कर दिया है। एक ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि एक पैटर्नल सेट से आया है, एक मैटरनल सेट से आया है, तो उसको रेड से हमने मैटरनल को शो कर दिया और ब्लू से पैटर्नल सेट को शो कर दिया। अब ये सेट और ये वाला सेट एक दूसरे के क्या होंगे, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड होंगे, ठीक है। नॉन सिस्टर क्रोमेटिड पेयर्स हैं, ये होमोलोगस पेयर हैं। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, pair of homologous chromosome, one from each parent, एक मैटरनल है और एक पैटर्नल है। बीच में सेंटर में यहाँ पे सेंट्रोमेयर होता है और स-, अ, ये एक क्रोमोसोम दिखाया गया है, ठीक है। ये बीच में सेंट्रोमेयर होता है, होता है। एक ये सिस्टर क्रोमेटिड है, एक ये सिस्टर क्रोमेटिड है। इसके से-, क्रोमोसोम के जो आर्म्स होते हैं उनको हम क्रोमेटिड्स बोलते हैं। अब गैमेट्स जो होते हैं हमारे पास वो हैप्लॉइड इन नेचर होते हैं। गैमेट्स क्या हैं, स्पर्म और एग्स, ठीक है, वो हैप्लॉइड हैं, हमारे पास हैप्लॉइड सेल्स हैं।
Each has a haploid number of chromosome. N से शो कर रहे हैं। For humans the haploid number is 23. The set of 23 consist of 22 autosomes. 23 के सेट के अंदर 22 ऑटोसोम्स आ जाते हैं हमारे पास, then plus a single sex chromosome. अगर एग है तो एग में क्या होगा, एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा, ठीक है। अगर स्पर्म है, स्पर्म में मे बी वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट हो और मे बी एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट हो। यहाँ पे स्पर्म के पास चॉइस होती है कि उसमें एक्स या वाई में से कोई भी एक हो सकता है क्रोमोसोम, लेकिन एग के अंदर ऑलवेज एक्स क्रोमोसोम होगा क्योंकि फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं। जब हैप्लॉइड, अ, सेल बनता है, गैमेट्स बनता है, तो उसमें फीमेल में से एक्स क्रोमोसोम आ जाता है और स्पर्म में या तो वाई होता है या तो एक्स क्रोमोसोम होता है। Then they fertilize and produce offspring. अच्छा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो स्पीशी वाइज डिफरेंट होते हैं। जैसे अगर हम फ्रूट फ्लाई की बात करें जिसका साइंटिफिक नेम है Drosophila melanogaster, it has a diploid number of 8 and haploid number of 4 chromosome. Fly के अंदर, फ्रूट फ्लाई के अंदर ओनली 8 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं अगर हम डिप्लॉयड की बात करें, और इसका हाफ कर दें हैप्लॉयड की बात करें तो 4 नंबर ऑफ क्रोमोसोम प्रेजेंट है। इसी तरह डॉग्स में 78 diploid number and 39 haploid number of chromosomes present होते हैं। अच्छा, the chromosome number generally does not correlate with the size और कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ स्पीशीज जीनोम। ये कॉम्प्लेक्सिटी या साइज़ पर के स्पीशी कितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है इस पर डिपेंड नहीं करता, रादर ये किस पर डिपेंड करता है, linear pieces of DNA makeup the genome. DNA पे डिपेंड करता है कि कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जीएनए, अ, डीएनए साइंथेसिस में इन्वॉल्व है, which is the function of the evolutionary history of that species. और इसी की बेसिस पर डिफरेंट नंबर ऑफ क्रोमोसोम होने की वजह से एवोल्यूशन है हिस्ट्री में, और इसी की वजह से डिफरेंट स्पीशीज़ आपस में एक दूसरे से अलग हैं।